My dear friends, हम में से हर व्यक्ति के जीवन में कभी ना कभी ऐसा समय आता है जब उसको किसी ना किसी काम के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है और पास में पैसा नहीं होता। तो ऐसे में उसके पास केवल एक ही विकल्प होता है कि क्यों ना loan ले लिया जाए। तो आज इसी विषय पर हम लोग बात करने वाले हैं कि loan लेना सही है या गलत। ये इस बात पर निर्भर करता है कि उस loan का पर्पस क्या है, मतलब जो loan आप लेना चाह रहे हैं उसके पीछे कारण क्या है। loan से संबंधित बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं, आप इससे loan के बारे में बहुत कुछ जान सकते हैं। जैसे ये किया तो bank loan देने से मना नहीं करेगा। अभी लोगों को ये पता ही नहीं होता कि अगर loan उनको चाहिए तो क्या डॉक्यूमेंटेशन है, क्या प्रोसेस है, क्या सिस्टम है, कैसे हम बैंक से loan लेने जाएं ताकि बैंक हमें मना ना करे। ये पूरी इन्फॉर्मेशन मेरे यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो में दी हुई है। इसके अलावा अगर आप बिजनेस ओनर हैं और एमएसएमई में रजिस्टर्ड हैं तो आप कैसे प्रधानमंत्री मुद्रा loan आप आसानी से किसी भी बैंक से ले सकते हैं। अगर आपने loan ले लिया है तो लेने के बाद बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं उस loan को चुकाने के, है ना। तो loan या ऋण चुकाने के आसान तरीके क्या हैं? मतलब कई बार क्या होता है कि हम मल्टीपल loan ले लेते हैं और उन मल्टीपल loan लेने के बाद हम ये निर्णय नहीं कर पाते कि पहले कौन सा loan चुकाएं, बाद में कौन सा loan चुकाएं, और अगर चुकाना भी चाहते हैं तो उसका सही तरीका क्या होगा, कैसे हमारे पास जो loan की ईएमआई का बर्डन है वो कम से कम हो। ये वीडियो भी मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पर दिया हुआ है। इसके अलावा अगर आप loan अभी तक आपने नहीं लिया है लेकिन लेने का निर्णय किया है तो मैंने एक वीडियो स्पेशल दिया हुआ है, हर बैंक देगा आपको loan, वो भी बिना ब्याज के। आज बैंक से ना अगर आप ट्रांजैक्शन करना चाहते हैं, loan लेना चाहते हैं, तो ऐसे मेथड भी जिसमें आपका एक रुपया भी खर्च नहीं होता इंटरेस्ट के रूप में, और वो भी बिना किसी ब्याज के आपको loan मिल जाता है। तो अगर आपने अब तक loan नहीं लिया और loan लेने के बारे में सोच रहे हैं और वो loan शॉर्ट टर्म के लिए आपको लेना है, 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन, 30 दिन, 40 दिन, 50 दिन तक के लिए, तो ये तरीका भी है जिसमें बिना ब्याज के आप आसानी से loan ले सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि loan लेते समय हम ये कैसे निर्णय करें कि हमें हमारे लिए loan लेना सही है या गलत। इस बात को समझने के लिए हमें ये पता होना चाहिए कि पर्पस ऑफ loan क्या है, कि कुछ किस उद्देश्य के लिए हमने वो loan लिया है। अगर हमारा पर्पस बिल्कुल सही है तो loan लेना सही है। अगर हमारा पर्पस हमारे loan के क्राइटेरिया को मैच नहीं करता तो loan लेना हमारे लिए बिल्कुल गलत है। एक तरह का बहुत बड़ा बर्डन आप लोगों के पास पड़ने वाला है। तो देखिए, कोई सा भी loan अगर होना तो loan दो ही तरह के होते हैं। एक loan को कहते हैं हम गुड loan और दूसरे तरह तरह को कहते हैं हम बैड loan. तो गुड loan क्या होता है? कोई भी ऐसा loan जिसका फ़ायदा आपको हो सकता है भविष्य में, वर्तमान में या आने वाले लॉन्ग टर्म में भी, तो उसको हम गुड loan कहेंगे। अब ये गुड loan हम लोग लेते किन किन चीज़ों के लिए, पहले वो समझ लेते हैं। फॉर बिजनेस, अगर आप अपने बिजनेस में ग्रोथ के लिए loan ले रहे हैं तो इसको गुड loan कहा जाता है। अभी बहुत सारे क्राइटेरियाज हैं कि इसमें भी ये डिसीजन कैसे लें कि वो बिजनेस के लिए लिया गया loan गुड है या बैड है, उसके बारे में बात करेंगे। पर जनरली बिजनेस में लिए हुए loan को एक गुड loan बोलते हैं क्योंकि वहाँ से इनकम की पॉसिबिलिटीज़ बढ़ने की बहुत ज़्यादा आशंका होती है। इसके अलावा एसेट क्रिएशन, आप किसी भी तरह की एसेट का क्रिएशन कर रहे हैं, आपने ऐसी ही चीज़ें खरीदी हैं जिनसे भविष्य में आपकी एसेट या नेटवर्थ बढ़ने वाली है, तो ऐसे loan को भी हम गुड loan कहते हैं। इसके अलावा फ्यूचर ग्रोथ के लिए हमने अगर loan लिया है तो भी हम ये बात कह सकते हैं कि फ्यूचर ग्रोथ के लिए लिया गया जो loan होता है ना, वो कहीं ना कहीं हमारी नेटवर्थ को बढ़ाता है और उसको हम गुड loan कहते हैं। इसके अलावा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए अगर आपने loan लिया है, आपको लगता है कि कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी आपके सामने है कि आने वाले पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल या बीस साल या भविष्य के लिए वो loan जो मैं आज ले रहा हूँ उसके बदले जो चीज़ मैं खरीद रहा हूँ उससे मेरी एसेट्स, जो मेरी इन्वेस्टमेंट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, तो उसको भी हम गुड loan कहते हैं। ठीक है, हायर एजुकेशन के लिए अगर आप loan ले रहे हैं तो इसको भी हम गुड loan कहते हैं, बशर्ते उस loan लेने के बाद आप इतना पैसा कमाने में सक्षम हो जाएं कि आप आसानी से उस हायर एजुकेशन की वजह से उस loan की भरपाई कर सकें, है ना। इसके अलावा गुड loan और बैड loan में ना एक बड़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर और भी है, और वो फैक्टर क्या हमें बताता है कि loan जो होता है ना वो दो तरह का होता है, एक सिक्योर्ड और एक अनसिक्योर्ड loan. देखिए, loan देने वाली ऑर्गेनाइजेशन, बैंक हो चाहे एनबीएफसी हो या कोई फाइनेंसर हो, जब भी वो आपको loan देगा ना तो वो ये देखेगा कि क्या आप उस loan की रीपेमेंट सही तरीके से कर सकते हैं, मतलब आपका जो पेमेंट शेड्यूल है क्या वो रूटीन वाइज ठीक रहेगा या नहीं। उसके ब्याह पर वो ये भी देखता है कि अगर इन केस मेरी पेमेंट नहीं आती है तो मेरे पास क्या सिक्योरिटी है जिससे मैं पैसा वसूल कर सकता हूँ। अगर आपका जो loan सिक्योर्ड होगा, मतलब देने वाले को सिक्योरिटी महसूस होगी, तो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कम होने वाला है कंपैरेटिवली अनसिक्योर्ड loan. अगर आपने अनसिक्योर्ड loan लिया है तो वहाँ पर पॉसिबिलिटी क्या है कि आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा होगा, क्योंकि loan देने वाली ऑर्गेनाइजेशन, बैंक या एनबीएफसी या इन्वेस्टर या फाइनेंसर जो भी आपको loan दे रहा है वो देखता है कि अनसिक्योर्ड है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी आपसे ज़्यादा चार्ज करेगा। फाइन। अब loan जो सिक्योर्ड होता है वो कौन कौन सा होता है? Loan अगेंस्ट प्रॉपर्टी। अगर आपने अपनी प्रॉपर्टी के पेपर डॉक्यूमेंटेशन को मॉर्टगेज किया है तो ये loan एक तरह से सिक्योर्ड loan होता है, इसीलिए इस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादातर कम होता है। और loan अगेंस्ट बॉन्ड और सिक्योरिटीज़, आपके पास किसी कंपनीज के बॉन्ड हैं, डिबेंचर हैं, शेयर्स हैं या सिक्योरिटी डिपॉजिट है, एफडी है, उसके भी पर अगर आप loan लेते हैं, पर आपका क्वेश्चन ये होगा कि सर एफडी होगी तो एफडी तोड़ के काम चला लेंगे, लेकिन बहुत सारे लोग सोचते हैं कि एफडी मेरी फिक्स पड़ी है, loan मुझे कुछ समय के लिए चाहिए तो मैं क्यों अपनी एफडी की ड्यूरेशन ख़राब करूं, तो वो loan अगेंस्ट बॉन्ड सिक्योरिटी या एफडी ले लेते हैं, जिसकी वजह से आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कम मिलता है। इसके अलावा loan अगेंस्ट स्टॉक और इन्वेंट्री, इन्वेंट्री आपके बिजनेस की होती है, बिजनेस में जितना मटेरियल आपके पास है, गोडाउन में जितना आपके पास स्टॉक है, उसके आधार पर भी आपको loan मिल जाता है, है ना। तो वहाँ भी रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होता है, क्योंकि बैंक जो है वो ये देख लेता है कि मेरा पैसा सेफ है, इन केस मुझे loan की ईएमआई रिकवर नहीं होती तो मैं आपका स्टॉक कैप्चर कर सकता हूँ।
और loan अगेंस्ट गोल्ड, अभी यहाँ भी एक लोग, कई लोगों के मन में एक प्रश्न आता है, अगर गोल्ड ही होगा सर हमारे पास तो गोल्ड को बेच ना देंगे। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि लोग उस गोल्ड ऑर्नामेंट को, ज्वेलरी को बेचते नहीं हैं, वो पुश्तैनी चलती आ रही है, तो लोग सोचते हैं ठीक है उसको गिरवी रखा हमने, कुछ समय के लिए पैसा उधार लिया और वो पैसा चुकाने के बाद हम अपनी जो पुश्तैनी मेरी गोल्ड की जो ज्वेलरी है और जो सामान है वो सारा मेरे पास एज it is बना रहेगा। तो जब आप सिक्योर्ड करते हैं तो आपके पास रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होने वाला है। अनसिक्योर्ड में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा होता है क्योंकि बैंक को भी सिक्योरिटी के बदले कुछ नहीं मिलता, इसलिए वो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी ज़्यादा चार्ज करते हैं। अब बैड loan कौन से होते हैं? देखिए गुड loan तो आपने समझ लिया कि बिजनेस के लिए करना है या ग्रोथ के लिए करना है, इन्वेस्टमेंट के लिए करना है, लेकिन बहुत सारे लोग ना ये समझ ही नहीं पाते कि उसका जो loan है वो गुड और बैड है। और बैड loan कौन से होते हैं? आपने पर्सनल एक्सपेंसेस को मीटअप करने के लिए आपने loan ले लिया, आपने देखा भाई ठीक है मुझे अपना लाइफस्टाइल चेंज करना है, मुझे बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें खरीदनी है, मुझे गैजेट्स खरीदनी है, मुझे लैपटॉप खरीदना है, मुझे म्यूज़िक सिस्टम खरीदना है, है ना। तो बहुत सारी पर्सनल एक्सपेंसेस आप कर लेते हैं, उसके लिए आप loan ले लेते हैं, तो ये एक बैड loan है क्योंकि इससे आपको कोई रेवेन्यू आने वाला नहीं है। इसके अलावा बाइंग इलेक्ट्रॉनिक्स मैंने अभी आपको बताया, पर्सनल एक्सपेंस में भी आता है, या इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को खरीदने के लिए हम लोग loan ले लेते हैं। आप देखो कि आजकल बहुत अच्छी ऑप्शन है, आपको मोबाइल फ़ोन चाहिए ईएमआई हो जाएगी, आपको घर के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स चाहिए आपकी ईएमआई हो जाएगी। तो लोग ऐसा करते हैं, सोचते हैं ईएमआई तो देनी है, आराम से दे देंगे, तो वो ध्यान नहीं रख पाते हैं कि हमारा जो सोर्स ऑफ अर्निंग है वो कितना और मेरे पास बर्डन कितना आने वाला है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए अगर आप ले रहे हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक ना कहीं ना कहीं डेप्रिशिएटिंग एसेट भी है, आने वाले समय में उसकी कीमत घटती जाएगी। आज से चार साल पहले जो हमने मोबाइल फ़ोन साठ सत्तर हज़ार रुपये का लिया होगा, आज उसकी वैल्यू बीस तीस हज़ार रुपये रह गई होगी, और सेकेंड हैंड की वैल्यू तो चार पाँच हज़ार रुपये रह गई होगी, है ना। तो यहाँ पर क्या है, आप इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए लेते हैं तो बैड loan है। loan की रीपेमेंट करने के लिए loan लेते हैं। अभी लोग कई बार क्या होता है, मान लीजिए उनके ऊपर कोई loan चल रहा है और उनके पास भरने की क्षमता नहीं है, तो वो उस loan को भरने के लिए दूसरा loan ले लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास बर्डन ऑफ loan घटता नहीं है, बढ़ जाता है। हाँ, वो बात अलग है कि सपोज आपने एक loan लिया हुआ है, वहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका ट्वेल्व परसेंट है, आपको कहीं और से loan मिलता है, वहाँ पर आपका seven percent six percent rate of interest है, तो आपने क्या किया, एक loan लिया और इस loan की पेमेंट कर दी, अब आपकी ईएमआई कम हो जाएगी, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर रीपेमेंट करने के लिए जब हम loan लेते हैं और हमारे पास पैसे ना होने की वजह से रीपेमेंट के लिए loan लेते हैं, तो वो एक तरह का बैड loan होता है। इसके अलावा नॉन प्रोडक्टिव चीज़ों के लिए भी हम लोग loan ले लेते हैं, ऐसी चीज़ जिससे हमें भविष्य में कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, है ना, नॉन प्रोडक्टिव है। अभी जैसे मैं एक एग्जांपल दूंगा ना, बहुत सारे लोग कंट्रोवर्शियल बात करेंगे कि सर ये तो प्रोडक्टिव है, ये तो नॉन प्रोडक्टिव है। फॉर एग्जांपल, आपके पास एक बाइक है और आपका सारा काम उससे सही तरीके से चल रहा है, लेकिन आपने केवल अपने आप को अपग्रेड करने के लिए आपने एक मॉडर्न बाइक ले ली या आपने कार खरीद ली, लेकिन इससे कुछ प्रोडक्टिव नहीं काम हो रहा है। मतलब आपने अपने इनकम को बढ़ाए बिना अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बढ़ाने के लिए या दूसरों को दिखाने के लिए कार ले ली, तो वो नॉन प्रोडक्टिव एक तरह का loan हो गया, क्योंकि वहाँ से आपको कुछ आउटपुट आने वाला नहीं है एक्स्ट्रा, स्टेटस सिंबल के लिए आपने ले ली, तो वहाँ पर वो आपका बैड loan होगा, ठीक है ना। कंजम्पशन के लिए बहुत से लोग, कई बार क्या होता है, देखो लॉकडाउन के टाइम में देखा गया कि लोगों के पास आजीविका चलाने के लिए भी पैसे नहीं है, तो उन लोगों ने क्या किया, कंजम्पशन के लिए loan ले लिया, घर के राशन के लिए, घर के खर्चे के लिए। तो ये loan जो होते हैं वो बैड loan में होते हैं। इससे अच्छा तो आप फोकस करें कि कैसे अपनी अर्निंग बढ़ाएं। इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मैंने दिए हुए हैं कि भाई क्या वो तरीके हैं जब इकोनॉमी रिसेशन में हो, बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन हो, आपका व्यापार खतरे में हो, तो हम कौन कौन से तरीके हैं जिससे बिना इन्वेस्टमेंट के पैसे कमा सकते हैं। वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि गुड loan और बैड loan के बीच में क्या डिफरेंस है। और मैंने जब गुड loan की बात की थी ना, कई बार हमारे गुड loan के डिसीजन भी बैड डिसीजन हो जाते हैं। ये इस बात पर निर्भर करता है कि पर्पस ऑफ the loan में हमने गुड loan लिया था लेकिन हम उसको इनकैश नहीं कर पाए। उसके पीछे कारण क्या है, आपने बिजनेस के लिए loan लिया, आपने एसेट क्रिएशन के लिए, आपने फ्यूचर ग्रोथ के लिए लिया, आपने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए, हायर एजुकेशन के लिए लिया, लेकिन आप ये समझ ही नहीं पाए loan तो मैं ले लूँगा लेकिन इसकी भरपाई भी तो आपको करनी है। अगर आपने सिक्योर्ड loan लिया है तो लो रेट ऑफ इंटरेस्ट में मिल तो गया, पर भरना तो है। मतलब क्या आपकी मंथली इनकम इतनी है कि आप आसानी से उस loan की रीपेमेंट कर पाएँ। और मैं एक बात कहता हूँ, ध्यान रखिएगा, अगर आप सेफेस्ट साइड पर चलना चाहते हैं तो आपकी इनकम का 10% से ज़्यादा आपका ईएमआई नहीं होना चाहिए। अब यहाँ बहुत सारे लोग कंट्रोवर्शियल बात में आ जाएंगे कि सर मैं इतना ही, अगर मेरी 90% मेरी कमाई होगी तो मुझे loan की क्या ज़रूरत है। दोस्तों एक बात बता देता हूँ आपको, आप सोचते हैं ना, मान लीजिए आप 1 लाख रुपए महीना कमाते हैं, आप केवल इतना loan ले जिसमें 10-15 हज़ार 20 हज़ार रुपये तक आप ईएमआई भर सकें। आप सोचेंगे 80-90 हज़ार रुपये तो मेरी इनकम है, मुझे loan की क्या ज़रूरत है। सपोज आपको 1 करोड़ की चीज़ चाहिए, तो उस 1 करोड़ की वैल्यू को इकट्ठा करने में कितना समय लगेगा। तो आपको ये देखना है कि अगर आप उस loan को ले भी रहे हैं तो उस पर आने वाली जो ईएमआई है वो आपकी इनकम की 10% से 15% से 20% ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तब तो हम कहेंगे कि आपने जो एसेट क्रिएशन के loan लिया है वो सेफ loan है, फाइन। इसके अलावा फ्री, कई बार क्या होता है, हमारी मंथली इनकम बेस्ड नहीं है, हमारा बिजनेस है। बिजनेस में क्या होता है, कई बार तो लगातार प्रॉफिट हो रहा है, कई बार कम कम हो रहा है, सेल कम हो रही है, प्रॉफिट कम आ रहा है, या कई बार लॉस भी हो जाता है। तो हमें ये नहीं देखना कि मंथली इनकम कितनी है, एवरेज मंथली इनकम हमें देख लेनी है। उसका तरीका क्या है, फ्रीक्वेंसी ऑफ अर्निंग आपकी कितनी है, आपने टोटल कितना पैसा कमाया है एक साल में। बिजनेस की जो कैलकुलेशन होती है ना, वो एनुअल बेसिस पर होती है। मैं कहता हूं कि पहले महीने आपने कमाया 1 लाख रुपए, अगले महीने कमाया आपने 2 लाख रुपए, उसके बाद आपने कमाया सिर्फ 50,000 रुपये, फिर आपने कमाया 0, फिर आपने कमाया 3 लाख रुपए। तो आप, आप कैसे बताएंगे मेरी मंथली इनकम कितनी है? पूरे साल की इनकम को जोड़ के जब 12 से आप भाग करेंगे तो आपकी मंथली एवरेज इनकम आ जाएगी। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ अर्निंग आपकी क्या है, ताकि आप रेगुलर इतना पैसा रिजर्व जरूर रखें कि आप अपनी ईएमआई को आसानी से भर सकें, तब तो इस loan को हम गुड loan कहेंगे, ठीक है ना। रिस्क रेशो क्या है? रिस्क रेशो का मतलब है फ्रेंड्स, आप इनमें से किसी भी एसेट का क्रिएशन करने जा रहे हैं, किसी भी जगह इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, चाहे एजुकेशन हो, चाहे आपकी इन्वेस्टमेंट बेस हो, फ्यूचर ग्रोथ के लिए हो, एसेट के लिए हो, हायर बिजनेस ग्रोथ के लिए हो, वहाँ पे रिस्क रेशो क्या है। कई बार क्या होता है कि बिजनेस में आपको पता है कि मुझे loan मिल रहा है मान लीजिए 12-13% पर, और जो possibility of growth in business है वो पाँच परसेंट है, है ना, या जो उससे इनकम का एनहांसमेंट होने वाला है वो आपके परसेंटेज ऑफ रेशो से, परसेंटेज ऑफ मार्जिन से कम है, तो यहाँ पर आपका एक बहुत बड़ा रिस्क होने वाला है। कई बार क्या होता है, हम ऐसी हायर एजुकेशन ले रहे हैं जहाँ पर हमें रिस्क लगता है कि भाई ठीक है, पॉसिबिलिटी क्या है कि सेवेंटी परसेंट पॉसिबिलिटी है आपकी गवर्नमेंट जॉब लग जाने की या हायर सैलरी पर जॉब लग जाने की, या मान लीजिए ये परसेंटेज पॉसिबिलिटी टेन परसेंट है, तो आप नाइन्टी परसेंट एजुकेशन loan लेकर भी रिस्क में आ जाएंगे। क्या अश्योरेंस है कि हायर एजुकेशन करने के बाद आप उस हायर लेवल ऑफ सैलरी तक पहुंचेंगे जिससे आप अपने loan को रीपे रीपे कर पाएँ? तो आपको ये भी देखना है कि रेशो ऑफ रिस्क कितना है। फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी, कई बार क्या होता है कि हमें ये पता ही नहीं होता कि वास्तविकता में फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी कितनी है। जैसे अगर हमने एसेट क्रिएशन के लिए loan लिया है और इन्वेस्टमेंट के लिए loan लिया, हमने ये सोचा कि भाई मेरी एसेट क्रिएट हो जाएगी, जहाँ जिस जगह पर मैं प्रॉपर्टी खरीद रहा हूँ वहाँ पर उसमें एप्रिसिएशन होना ही होना है, ग्रोथ आनी ही आनी है। तो आपको ये देखना है कि फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी क्या है। उसका तरीका क्या है, आप जहाँ भी वो पैसा इन्वेस्ट करने जा रहे हैं ना उस loan को लेकर, उससे संबंधित सारी रिसर्च एंड डेवलपमेंट आप करके रखें, सारी रिसर्च करके रखें कि भाई भविष्य में वहाँ कौन कौन से प्रोजेक्ट आ रहे हैं, भविष्य में वहाँ पर क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, कितना ग्रोथ रेशो हो सकता है और कितने लोगों ने वहाँ पैसा लगाया जिनका पिछले कुछ ड्यूरेशन में अप्रिशिएट हो चुका है। तो बहुत सारी चीज़ आपको चेक करनी होगी, तभी आप इनमें से किसी loan को लेते हैं, सिक्योर्ड loan को लेते हैं, तो वो गुड loan कहलाता है, नहीं तो वो बैड loan बनने वाला है, है ना। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है फ्रेंड्स, खाली इस बात से मतलब नहीं है कि आपने गुड loan लिया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है, लेकिन आपको ये भी देखना है कि उस इन्वेस्टमेंट से आपकी जो ग्रोथ पॉसिबिलिटी का रेशियो है वो इंटरेस्ट के रूप में कितना आने वाला है। जैसे मान लीजिए आपने दस परसेंट या बारह परसेंट पर आपने loan लिया है और वो पैसा आपने इन्वेस्ट कर दिया, मैंने कहा था ना इन्वेस्टिंग भी करते हैं हम लोग, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, आपने इन्वेस्ट कर दिया वो एफडी में, और एफडी में आपको कितना मिलने वाला है, छः परसेंट, सात परसेंट, परसेंटेज वेरी करता है, मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बोल रहा हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या है, जो आप इंटरेस्ट पे कर रहे हैं वो ज़्यादा है, लेकिन जो उससे मिलने वाला रिटर्न है वो कम है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होने वाला है और उसके बदले कितना रिटर्न आपको मिलने वाला है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद रीपेमेंट पॉसिबिलिटी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अभी कई बार क्या होता है कि लोगों के पास रीपेमेंट पॉसिबिलिटी के बारे में कुछ पता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उनका भविष्य में व्यापार बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा इसके बारे में नहीं पता। भविष्य में जो एसेट्स खरीदी हैं आपने उसको सेल करने पर क्या उतनी रिकवरी हो जाएगी या नहीं, या आप क्या अपनी इनकम से आप रीपेमेंट ऑफ loan कर सकते हैं, मतलब आपके पास इतनी पॉसिबिलिटी है कि आप आसानी से उसकी ईएमआईज को भर सकें। ध्यान रखिएगा, अपनी इनकम में से जब हम इनकम की बात करते हैं तो आपकी इनकम जो है ना उसमें से आपका पर्सनल मंथली ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर घटाने के बाद जो पैसा बचता है उसका 50-60% तक अगर आप ईएमआई के रूप में रखते हैं तो आप आसानी से सेफ रहने वाले हैं। मैं दोबारा बता देता हूँ, हर एक व्यक्ति के ना ऑपरेटिंग कॉस्ट हैं, घर के पर्सनल खर्चे हैं, घर परिवार के खर्चे हैं, राशन पानी, बच्चों की पढ़ाई, रेंट है, ईएमआईज हैं, बाकी छोटी मोटी चीज़ों के बहुत सारे ऐसे खर्चे हैं जो उसको हर महीने करने पड़ते हैं। अगर आप जितनी भी इनकम जनरेट कर रहे हैं ना, उसमें से वो अपने सारे मंथली एक्सपेंसेस खर्च कर लेते हैं, उसके बाद जो इनकम बचती है तो उसका 50% तक आपकी ईएमआई हो तो आपके ऊपर कोई बहुत बड़ा प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। इसका मतलब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि किस तरह से आप अपने बिजनेस में, अपने एसेट्स में कैसे इतनी क्रिएशन करें कि आपको रेशियो ऑफ इंटरेस्ट कम पड़ने वाला है, है ना। बिजनेस की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो ये देखिए बिजनेस में मैं क्या ग्रोथ पॉसिबिलिटी देने वाला है ये डिसाइड करना है। अगर इस सभी डिसीजन में आपके कहते हैं ना कि हर एक चीज़ को एक नंबर दो, हर एक चीज़ को एक नंबर दो, और अगर 10 में से आपके पास 7 नंबर तक आ जाते हैं तो समझ लीजिए वो आपके लिए गुड loan होने वाला है। ये पॉइंट्स आपको निर्धारित करने होंगे क्योंकि आपको पता है आपकी मंथली इनकम कितनी है, आपका फ्रीक्वेंसी ऑफ इनकम कितनी है, कैसे कैसे आपको इनकम आती है, रिस्क रेशो क्या है, फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी क्या है, इसको आपको अच्छे से स्टडी करना होगा। जो loan आप लेने जा रहे हैं उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है और बदले में मिलने वाले रिटर्न का रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, दोनों का कंपैरिजन आप बेहतर कर सकते हैं। और रीपेमेंट की पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं। कई बार बहुत सारे लोगों के पास ऐसी एक्स्ट्रा एसेट्स होती हैं कि अगर कुछ भी हो जाए ना तो उस एसेट को सेल करके मैं सारा loan चुका दूंगा, तो उसको बोलते हैं हम रीपेमेंट पॉसिबिलिटी। मान लीजिए आपकी इनकम ना हो, है ना, लेकिन अचानक आपके पास loan की ईएमआई का बर्डन बढ़ता जाए तो आपके पास क्या ऐसा कुछ है जिसको आप सेल करके आसानी से अपने loan को रीपे कर पाएंगे, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको समझना बहुत ज़रूरी है। जब आप इन सभी चीज़ों का ठीक से निर्णय लें तब उसके बाद डिसाइड करें कि आपको loan लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। और फ्रेंड्स, मेरा तो एक ही सिद्धांत है, जहाँ पर भी आप अगर loan लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको ये ज़रूर कैलकुलेट करना है कि जितना इंटरेस्ट मैं पे कर रहा हूँ और जितनी ईएमआई में प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट दोनों मैं पे कर रहा हूँ, उससे ज़्यादा अर्निंग मैं कर लेने वाला हूँ और इसमें भी मेरा रिस्क जो है वो केवल 10% है, तभी आप loan लें। मैं अपनी लाइफ में इसी फंडामेंटल का इस्तेमाल करता हूँ। इसके अलावा अगर आपके पास और कोई सजेशन है loan से संबंधित कि भाई मैं कैसे डिसाइड करूं कि loan लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, या गुड loan है या बैड loan है, या इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए या एसेट्स क्रिएशन के लिए, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं ताकि बाकी लोग भी आपके कमेंट्स को पढ़कर इंस्पायर हो सकें कि हमें loan लेते समय क्या सावधानियां बरतनी चाहिए या किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। फ्रेंड्स, मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। लोग सब्सक्राइब कर लेते हैं लेकिन बेल आइकन को प्रेस करना भूल जाते हैं तो नोटिफिकेशन वीडियो का आता ही नहीं है। साथ ही साथ loan लेने की पॉसिबिलिटी को सोचने से ज़्यादा ना इस बात पर ध्यान लगाएं कि कैसे आप अपनी अर्निंग बढ़ा सकते हैं।
मैंने फाइव टॉप बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ का एक वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड किया है, उसको आप ज़रूर देखें, जिसको समझने के बाद, देखने के बाद आपको ये पता लगेगा कि बिना इन्वेस्टमेंट के भी अच्छी इनकम अपॉर्चुनिटी जनरेट की जा सकती है। और जब आपकी इनकम अच्छी होगी तो loan को रीपे करना भी बहुत आसान होगा। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr.Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।